महत्वाकांक्षाएं ग्रहीय व्यवस्था में शुक्र के साथ बहुत गहराई से जुड़ी हुई है और शुक्र बुध प्रधान राशि में प्रवेश कर रहे हैं। 28 मई 2021 को शुक्र मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां से 22 जून 2021 तक इनका राशि संचरण बुध प्रधान राशि में ही चलायमान रहेगा। गौर करने लायक बात यह है कि 28 मई से लेकर 2 जून तक मंगल और शुक्र की युति संगत स्थितियां भी यहाँ साथ में रहेंगी, ये एक बात। तो वहीं पर बुध की स्थितियां भी 26 मई से लेकर जो ये अंतराल 3 जून तक का है, वहां पर मिथुन राशि स्थान में ही यानी स्वराशि स्थान में ही रहने वाली होगी। तो एक तरह से मंगल और शुक्र की युति संगत स्थितियां रहेंगी, तो वहीं बुध और शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा। 30 मई को बुध वक्रगत आधार की ओर भी आ चुके होंगे, ये भी एक प्रमुख परिवर्तन यहाँ सामने होगा। तो जब भी मंगल और शुक्र की युति बढ़ती है तो भौतिकता के प्रति, रिश्तों के प्रति जो एक महत्वाकांक्षा होती है, तीव्रता होती है, वो बढ़ने लगती है। इस बात को विश्लेषण के साथ में समझने की आवश्यकता है। मैं यहाँ मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की चर्चा करूं, उसके पहले हम ये जान लें कि ऐसी प्रक्रियाओं में होता क्या है जहां से युति संगत स्थितियां बनती है। आप देखिएगा कि मंगल ग्रहों में सेनापति है, तीव्रता के साथ में व्यक्ति को लेकर चलते हैं। सेनापति का कार्य ही यही होता है कि जहां एक बार बढ़ गए वहां से पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। तो एक ऊर्जा है, एक तीव्रता है, एक जोश है। और जहां भौतिकता के साथ में यानी शुक्र के पास में भौतिकता का आधिपत्य है, प्रेम, स्नेह और जो भी एक तरह से अतिरेक के साथ में स्थितियां होती है वो शुक्र के साथ में जुड़ी होती है। आप अपने पहनावे के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं तो वहाँ पर भी शुक्र का प्रधानक स्तर नजर आता है। आप अपनी वाणी को भी नए शब्दों के साथ में सजाकर सामने रखने का प्रयास करते हैं तो वहाँ पर भी शुक्र का आधिपत्य नजर आता है। खान पान में अति नहीं है, किंतु खान पान का शौक है तो वहां पर भी शुक्र का प्रधानक स्तर नजर आता है। हम कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, किंतु जहां पर भी संगीत की स्थिति आई, कोई भी रुचिकर स्तर आया, वहां से स्वयं को जोड़ने की ओर गए, वहां पर भी शुक्र का स्तर प्रधान रूप में सामने आता है। किसी रिलेशन के साथ में जुड़े, उसको रिझाने का प्रयास किया, उसके साथ में जुड़ने का प्रयास किया, स्वयं भी आकर्षित हुए, वहां पर भी शुक्र की स्थितियां बहुत गहराई से जुड़ी रहती है। इसी वजह से व्यक्ति भौतिकता के प्रति, रिश्तों के प्रति मंगल शुक्र की युति होते ही तीव्रगामी होकर आगे बढ़ता है। इसीलिए आप देखिए कि मंगल शुक्र की युति जिस भी कुंडली में पाई जाती है, ये स्पष्ट तौर पर कहा जाता है कि यहाँ पर संबंधों में ये व्यक्ति तीव्रगामी होकर चलने वाला होगा, सावधानी रखिएगा। तो वहीं बुध और शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग भी साथ में बनेगा। बुध जो कि पारे की प्रकृति के ग्रह हैं, व्यक्ति को फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच देते हैं, तो साथ ही साथ में जो वाणिज्य संबंधी स्थितियां हैं, वो वाणी संबंधित आधार है। वाणी के साथ में जब कम्युनिकेशन की प्रिसाइज अप्रोच जुड़ जाती है तो वहां की स्थितियां बहुत अलग होती है। आप ये देखें कि कन्वर्सेशन में और कम्युनिकेशन में भी डिफरेंस है। तो जो कम्युनिकेशन की पोजीशन है, जब वो बुध के साथ में जुड़ी रही, शुक्र शब्दों को और वाणी को जब सजाने का कार्य करते हैं, तो ये लक्ष्मी नारायण योग सिर्फ धनागमन के साथ में व्यक्ति को नहीं लेकर चलता, वाणी में भी एक नया रूपक देने वाला होता है। किंतु मंगल और बुध भी कुछ दिनों के लिए यहाँ आप देखें कि मिथुन राशि में ही रहने वाले होंगे, तो इसी वजह से इस अवधि के साथ में कहीं न कहीं मानसिक स्तर के ऊपर उद्वेग भी निकल कर आते हैं। हम इस चर्चा को तीन हिस्सों में बांटकर देखने का प्रयास करेंगे। पहला हिस्सा जो कि 28 मई से लेकर 2 जून तक सामने होगा, 2 जून से लेकर जो ये 15 जून तक का समय अंतराल है इसके साथ में, और 15 जून से 22 जून तक का समय अंतराल, क्योंकि आप देखिए कि मिथुन राशि में पहले मंगल और बुध की स्थितियां शुक्र के साथ में रहने वाली होगी, उसके बाद में शुक्र मिथुन राशि में चलायमान रहेंगे, फिर सूर्यदेव यहाँ मिथुन राशि में जब 15 जून के बाद से प्रवेश कर जाएंगे तो स्थितियां और अलग तरीके से सामने निकल कर आती है। ये गौर किया जाना आवश्यक है, जब भी हम शुक्र के साथ में इस ग्रहीय व्यवस्था के परिवर्तन की चर्चा करेंगे तो जो ह्यूमन रिसोर्सेज संबंधी कामकाज है, वहीं पर मार्केटिंग संबंधी कामकाज है, चमक दमक संबंधी कार्य क्षेत्र है, फूड प्रोसेसिंग संबंधी कार्य विशेषज्ञ क्षेत्र की स्थितियां हैं, कहाँ नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन में फैसिनेशन से बचना है तो कहाँ पूरे तरीके से हमको चेंज की तरफ जाना है, ये सब कुछ चर्चा जनित विषय यहाँ पर रहेगा। तो हम शुरुआत करते हैं मंगल प्रधान मेष राशि के साथ में। यहाँ जो आपकी प्रेजेंटेबल स्किल है वो बहुत अलग तरीके से निखर कर आने वाली रहेगी, किंतु व्यंग्यात्मक शैली से आप बचिएगा। किसी भी व्यक्ति विशेष पर कटाक्ष की भाषा से आपको यहाँ पर दूर रहना चाहिए। ह्यूमन रिसोर्सेज संबंधी कामकाज में चेंजेस निकल कर आ सकते हैं। आप अपने व्यापार में टेक्नोलॉजी को इन्फ्यूज करना चाहते हैं, किंतु टेक्नोलॉजी के अंदर भी जो एक चमक दमक की स्थितियां होती है, एक अलग तरीके का आभामंडल होता है, उसको आप जोड़कर यहाँ पर रखने का कार्य आसानी से कर सकते हैं। ये एक आधार मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए यहाँ पर महत्वाकांक्षाएं हावी हो सकती है, इस बात पर आप गौर कीजिएगा। तो वहीं भाइयों के साथ और मित्रों के साथ संबंधों को संभालने का प्रयास करें। फूड प्रोसेसिंग संबंधी कामकाज हो गया या अन्यत्र खान पान संबंधी स्थितियां हो गई, बेहतरी आपके लिए यहाँ पर निकल कर आने वाली रहेगी। लंबे समय से आप पुनः नौकरी पेशा जीवन में सक्रिय होना चाह रहे थे, मार्केटिंग संबंधी कामकाज है, तो बुध भी जब बकरी हो जाएंगे 30 मई को, वहां से लेकर 3 से 4 दिन का अंतराल है, आप प्रयास करते हैं तो यहाँ सार्थकता सामने आ सकती है। इस बात को आप गौर में लेकर चलिएगा, किंतु यहाँ आध्यात्मिक चिंतन में कमी बनी रहेगी। वहीं वृषभ राशि, शुक्र प्रधान स्थितियों में यहाँ पर लक्षाधिपति योग की जो आधारशिला होती है वो बनने वाली होगी, क्योंकि द्वितीय भाव के साथ में शुक्र जुड़े रहेंगे। धनागमन की स्थितियां बढ़ेंगी। जिस खर्चे के लिए आपको रुपए पैसे की आवश्यकता है, जब वो अधिक स्वरूप में सामने होता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं आनंदित महसूस करता है, भले ही वो क्षणिक आनंद हो, किंतु उसके साथ में जुड़ता जरूर है। तो इसी वजह से फाइनेंशियल गेन यहाँ पर है। किंतु जो पुराने रिश्तों के साथ में, पुरानी स्थितियों के साथ में कई बार सरोकार बहुत पीछे छूट चुके होते हैं, वो सामने निकल कर आते हैं और छोटे छोटे डिस्टर्बेंसेस देते हैं, वो प्रक्रियाएं भी यहाँ जुड़ सकती है, उससे आप दूर रहने का प्रयास कीजिएगा। पारिवारिक स्तर के ऊपर मंगल, बुध और शुक्र की स्थितियां जो यहाँ 5 से 6 दिनों के लिए साथ में रहेगी, आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि स्वयं को इस स्थिति में भी उलझाने से आप बचिएगा कि पारिवारिक स्तर के ऊपर आपका नाम कहीं पर भी किसी गलत आधार के साथ में नहीं जोड़ा जाए। ये एक बात है। तो वहीं दूसरे आधार पर इस बात को भी अपनी स्मृतियों में आपको ज़रूर रखना चाहिए कि यहाँ जो विदेश संबंधी कामकाज होते हैं, जिसमें एक आकर्षित करने वाले स्तर के ऊपर हमको कोई न कोई ल्यूक्रेटिव ऑफर देना होता है, आउटसोर्सिंग संबंधी कामकाज में, वहाँ पर आप अपनी प्रक्रियाओं को परिवर्तित करके ज़रूर आगे बढ़िएगा। वहीं रिश्तों के साथ में ये समय आपको कहीं न कहीं बेहतरी देने वाला होगा, आकर्षण अपने चरमोत्कर्ष की ओर रह सकता है। तो वहीं मिथुन राशि, शुक्र मिथुन राशि में ही प्रवेश कर रहे हैं तथा आप देखिएगा कि जो ये 15 जून से लेकर 22 जून तक का समय अंतराल रहेगा, अति महत्वपूर्ण तौर के ऊपर गृहस्थ जीवन के आधार पर आपको समाधान की स्थितियों की ओर लेकर जाने वाला समय होगा। व्यापारिक साझेदारियों के लिहाजा ये समय अति महत्वपूर्ण है। तो वहीं जो भाग्य का सहयोग इंट्यूशन के साथ में आपको मिलना चाहिए, वो भी यहाँ निरंतर गतिमान रहेगा। इसका आशय क्या है? जहां आपको भाग्य का सहयोग मिला, उसके पहले आपको पूर्वाभास हो गया कि इस कर्म की ओर जाएंगे, भाग्य का सहयोग मिलेगा और इस काम को हम आसानी से पूर्ण करते चले जाएंगे।
वो प्रवृत्ति भी महत्वपूर्ण है और वहां से आपको बेनिफिट मिलने वाले होंगे। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में महत्वपूर्ण निवेश की ओर आप जाने का कार्य कर सकते हैं। तो वहीं इंटीरियर डिजाइन संबंधी कार्य क्षेत्र में भी जिस तरफ आप अपने लिए एक सक्सेस के रेशियो को खोज रहे थे वो भी यहाँ आपके लिए साथ में बना रहने वाला होगा। वाणी संबंधित कामकाज में आप 2 जून तक पूरा धैर्य रखिएगा, यानी 28 मई से जो ये 5 दिनों का समय अंतराल है, कोई भी कमिटमेंट आप कर रहे हैं उसमें आप एग्रेसिव नहीं हो, एंथुजियाज्म पूरे तरीके से बनाकर रखें, किंतु किसी भी नेगेटिव फ्रेम की तरफ आप जाते हैं तो परेशानियां सामने आ सकती है, उससे आप बचें। साथ ही साथ में चमक दमक संबंधी कामकाज में वृद्धि बनी रहेगी। वहीं यदि हम कर्क राशि की चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि यहां पर भी वृषभ राशि की तरह लक्षाधिपति योग की स्थितियां बनने वाली होगी। इसी वजह से जो रुपए की आवक है वो तीव्रगामी है, किंतु वृषभ राशि के लिए आवक तो तीव्रगामी है किंतु जावक में थोड़ी सी न्यूनता है, यानी खर्चों में न्यूनता है। लेकिन वहीं हम जब कर्क राशि की चर्चा करते हैं तो आपके लिए जो रुपए पैसे का रोटेशन है वो तीव्र है, किंतु जो एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस होते हैं जिसको हम अनर्गल खर्चे कह सकते हैं, उससे आपको सावधान रहने की पूरी पूरी आवश्यकताएं रहेंगी। निवेदन करना चाहूंगा कि प्रबंधन संबंधी कामकाज के साथ में ये समय अंतराल आपको काफी हद तक बेहतर देने वाला रहेगा। वहीं शेयर मार्केट संबंधी निवेश में लॉन्गर टर्म के अप्रोच को अपने साथ में आप लेकर चलिएगा। नौकरी पेशा जीवन के अंदर किसी भी तरीके के ऐसे कमिटमेंट की ओर नहीं जाएं जो कि विजुअलाइज करके ये बताता हो कि हम उसकी पूर्ति की तरफ नहीं जा सकते। आपको एक टारगेट दिया गया और आपने आकस्मिक स्तर के ऊपर हाँ भर दिया, फिर आप घर पहुंचते हैं, अपनी डेस्क के ऊपर होते हैं, वर्क फ्रॉम होम के साथ में होते हैं और सोचते हैं कि गलती हो गई, ऐसे कमिटमेंट की पूर्ति संभव नहीं है। वहां से आप सावधान रहें। तो वहीं किसी रिलेशन के साथ में चल रहे हैं, यहाँ फैसिनेशंस निकल कर आएंगी। अत्यधिक खर्च से आपको बचना चाहिए। प्रोफेशनल लाइफ में कोई भी रिलेशन यहाँ इंस्टेंट बेस पर इवॉल्व होता है तो आप डिसीजन मेकिंग अप्रोच की ओर पहुंचने से पहले थोड़ा सा धीमापन दिखाने का प्रयास जरूर कीजिएगा। ये एक निवेदन। मधुमेह जनित रोगों से आपको यहाँ सावधान रहना चाहिए। वहीं सिंह राशि, ये समय आपके लिए शेयर मार्केट संबंधी गतिविधियों के लिहाजा काफी हद तक बेहतर कहा जा सकता है। कोई भी रुकावट और थकावट यहाँ आपके रास्ते में नजर नहीं आती है, ये एक बात। तो वहीं पर संतान पक्ष के साथ में जुड़ी हुई चिंताएं यहाँ सामने आ सकती है, उससे आप सावधान रहिएगा। सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए किसी भी तरीके के भूमि संबंधित निवेश की तरफ जाना है तब भी इस समय में आप धीमापन बनाकर रखें। आप निर्णय की तरफ जा सकते हैं किंतु वहां पर जल्दबाजी दुविधा दे सकती है, ये आप ध्यान रखिएगा। वहीं पर आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि इस समय में अपनी क्षमताओं के साथ में जुड़कर किसी भी कामकाज की ओर आप जाना चाहते हैं, बेहतरी है अन्यत्र स्तर के ऊपर स्वयं को थोड़ा सा रोक कर चलना आवश्यक रहेगा। सिंह राशि के जातकों के लिए यहाँ पर जो भाग्य का सहयोग होना चाहिए उज्जवल तौर के ऊपर बना रहने वाला होगा, तो वहीं पर लेखन संबंधी प्रक्रियाओं में जो एकाग्रता होती है वो पूरी निष्ठा के साथ में आपके लिए बनी हुई है। वहीं जो रुपए पैसे के निवेश संबंधी आधार होते हैं वहां धीमापन जरूर आप बनाकर रखने वाले हों। जो यूरिन इन्फेक्शन संबंधी समस्याएं कई बार सताने वाली होती है, यहाँ हाइड्रेशन के अप्रोच का बहुत ज्यादा ख्याल रखें, अन्यथा षष्ठात षष्ठ की स्थितियों में शुक्र है, ये परेशानी सामने निकल कर आ सकती है। नौकरी पेशा जीवन में आपके नाम की चमक और दमक बेहतर तरीके से यहां पर रहने वाली होगी। वहीं यदि हम कन्या राशि की चर्चा करें तो जो एक स्मार्ट वर्किंग अप्रोच मिलनी चाहिए वो यहाँ पूर्णतया आपके साथ में बनी हुई है। इंटीरियर डिजाइन संबंधी कामकाज में व्यवस्थित वृद्धि की ओर आप रहने वाले होंगे, तो वहीं आकस्मिक धनलाभ संबंधी स्थितियों से हम इनकार नहीं करेंगे। मंगल शुक्र की युति है, प्रोफेशनल लाइफ में ही कोई रिलेशन जुड़ता है और वहां से कुछ आक्षेप संबंधी स्थितियां सामने नहीं आए, इस मूल मंत्र को आप अपने साथ में जरूर जोड़कर चलिएगा। ये एक निवेदन। दूसरे आधार पर आप ये भी समझकर चलने वाले रहें कि इस समय की गतिविधि में जो मानसिक सुख की स्थितियां हैं वो कहीं ना कहीं भौतिक सुख के साथ जुड़ी हुई है। कोई वस्तु आप हासिल करते हैं और वहीं से सुकून निकल कर आता है। ये प्रवृत्तियां यहां पर आपके सामने हाजिर रहेंगी। नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन की सम्यक स्थितियां सामने आ सकती है, किंतु उसको स्वीकार किस रफ्तार से करना है ये आप जरूर समझ कर चलिएगा। तो वहीं पर बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए व्यापारिक जीवन में 3 जून से लेकर 15 जून की समय अवधि में धनागमन की स्थितियां और तीव्रगामी होती चली जाएगी। गृहस्थ की ओर से बेहतर समाचार मिलने की उम्मीद। तो वहीं जो ये अंतराल है आपके लिए 28 मई से लेकर 3 जून तक का, इसमें कमीशनिंग संबंधी कामकाज में आपके लिए परिणामों की बेहतरी बनी रहने वाली होगी। वहीं तुला राशि, जो आध्यात्मिक चिंतन है वहां से आपके लिए कमी है, किंतु जो आप व्यवहारिक स्तर के ऊपर कोई भी कमिटमेंट किसी व्यक्ति विशेष के साथ में करके आगे बढ़ना चाहते हैं, उस लिहाजा ये समय अंतराल बहुत बेहतर परिणाम आपके सम्मुख रखने वाला होगा। शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए पराक्रम में वृद्धि बनी रहेगी। इसी समय अंतराल के साथ में ये भी आप याद रखिएगा कि हायर एजुकेशन के साथ में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेकर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, वहां पर भी कोई रुकावट और थकावट नहीं है। निर्बाध गति से आप बढ़ने का कार्य कर सकते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए कला संबंधी क्षेत्र में उन्नति और प्रगति संभावित है। तो वहीं नौकरी पेशा जीवन में ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ में स्पेसिफिकली आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री के साथ में जुड़ाव रखते हैं, तब भी और ज़्यादा प्रिसाइज अप्रोच में ये कहूँगा कि परिवर्तन के सरोकार सम्मुख होंगे, जिनके साथ में जुड़कर चलने का प्रयास आप ज़रूर कीजिएगा। और वहीं पर तुला राशि के जातकों के लिए ऋण संबंधी स्थितियों से बचकर चलना यहाँ बहुत ज़्यादा आवश्यक है। माँ दुर्गा की आराधना और उपासना इस समय की स्थितियों में आप निरंतर करते रहिएगा। वहीं वृश्चिक राशि, यहाँ पर वाणी पर पूरे तरीके से आप नियंत्रण रखने का प्रयास करें। पारिवारिक स्तर के ऊपर कुछ दिक्कतें और दुविधाएं सामने निकल कर आ सकती है, ये याद रखा जाना आवश्यक है। स्वयं के स्वास्थ्य में भी मधुमेह जनित रोग, प्रोस्टेट संबंधी प्रॉब्लम पहले से सताने वाली रही है, तो यहाँ जो प्रॉपर बेस का ट्रीटमेंट होता है उसके साथ में आप चलते चले जाइएगा। इसी समय अंतराल में आकस्मिक धन लाभ तो रहेंगे शेयर मार्केट जैसी प्रवृत्तियों के साथ में, अन्यत्र गतिविधियों के साथ में, किंतु खर्चे भी उसी फ्लो के साथ आपके लिए बने हुए हैं। रेस्टोरेंट इंडस्ट्री संबंधी कामकाज, फूड प्रोसेसिंग संबंधी कामकाज या खान पान की अन्यत्र विधाओं के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है। आपसे निवेदन करूंगा कि आप यहां पर धीमेपन की अप्रोच को निवेश के साथ में बनाकर रखिएगा। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यहां पर छोटी-छोटी बाधाएं सामने निकल कर आ सकती है, भले ही वो कलीग्स के रूप में हो या कॉम्पिटिटर्स की शक्ल में, वहां से भी जितना आप दूरी बनाकर चलते हैं उतनी स्वयं के लिए बेहतरी स्थापित करते चले जाएंगे। वहीं यदि हम धनु राशि की चर्चा करते हैं तो व्यापारिक जीवन में यह समय आपके लिए बेहतर बदलाव का है। जो सेचुरेशन की पोजीशन बनी हुई थी, जो इम्प्रोवाइजेशन सामने नहीं निकल कर आ पा रहा था, या जहां पर आप स्वयं को एक तरह से एक फ्लो में नहीं लेकर आ पा रहे थे, यह समय वहां पर व्यवस्थित आधार देगा। शेयर मार्केट में निवेश की बेहतरी, नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से आप सक्रियता के आधार को खोज रहे थे, किंतु वो सिरा नहीं मिल पा रहा था जहां से आप एक्टिव हो पाए। 3 जून से लेकर 15 जून का जो ये समय अंतराल है आपके लिए यहां पर बेटर से बेटर प्रोस्पेक्ट रहने वाले होंगे। प्रयासों में निरंतरता रखिएगा और वहीं से आपके लिए आकस्मिक तौर के ऊपर बेहतरी निकल कर आ सकती है। कहीं पर भी रुकावट और थकावट आपके लिए नहीं है। गृहस्थ जीवन के साथ में छोटी-छोटी परेशानियों से जो सिरे निकल कर आते हैं उससे आप बाहर निकलने वाले होंगे, ये एक बात। संतान पक्ष के साथ में व्यवहारिक स्तर के ऊपर आप उनकी चिंताओं को सुलझाने का प्रयास कीजिएगा, तो वहीं व्यापारिक जीवन के आधार पर, नौकरी पेशा जीवन के आधार पर और रिश्तों में सहज बने रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ में गृहस्थ के स्वास्थ्य का भी आप ख्याल रखिएगा। वहीं मकर राशि, स्वास्थ्य को लेकर मधुमेह जनित रोग, प्रोस्टेट संबंधी प्रॉब्लम, यूरिन इन्फेक्शन संबंधी कोई भी परेशानी यहां सामने आ सकती है, उनसे आप सावधान रहें। पहले से ऐसे रोगों से ग्रसित रहे हैं, प्रोएक्टिव रहकर ट्रीटमेंट की तरफ जाना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि आप अनर्गल खर्चों से बचें। कोई व्यक्ति फैसिनेशन के साथ में आपको इन्वेस्टमेंट की शक्ल में कुछ दिखाता है कि आप अभी इस कामकाज की तरफ नहीं हैं, यहाँ निवेश कीजिए, हमारे साथ में जुड़िए, ये रोटेशन आ जाएगा, सब कुछ कपोल कल्पित है।
और आप सोचते हैं कि जुड़ जाते हैं। यहाँ इस फैसिनेशन से दूर रहना, ऐसे गफलतों से दूर रहना स्वयं के लिए बेहतर आधार है। कई बार किसी कार्य की तरफ नहीं जाना भी बहुत ज़्यादा बेहतरी है। आप किसी कार्य की तरफ जाएं, समय इतना संबल में नहीं है और जो निवेश आप करते हैं वो बहुत कुछ निकाल कर नहीं देता, तो व्यक्ति के लिए पछतावे के मौके होते हैं, उससे सावधान रहें। पर्सनल लोन संबंधी पोजीशन से बचिएगा। तो वहीं पर 3 जून से 15 जून के मध्य शत्रु हावी हो सकते हैं, वहां पर प्रोएक्टिव रहकर चलने की रिक्वायरमेंट आपको रहेगी। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में इनोवेशन के बेस को अपने साथ में लेकर आप जरूर चलें। वहीं कुंभ राशि, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में व्यवस्थित बेहतरी है। रिलेशन की इंस्टेंट अप्रोच सामने निकल कर आ सकती है। प्रोफेशनल लाइफ में है, एजुकेशन की लाइफ में चलते हुए कोई रिश्ता सामने आया था, यहाँ वो बहुत तीव्रता से इवॉल्व हो सकता है, किंतु डिसीजन की ओर जाने से बचें। रफ्तार ठीक है, लेकिन जो भी रफ्तार के साथ में चलती हुई प्रवृत्तियां हैं उससे खुद को जोड़ना नुकसानदायक हो सकता है। ऐसे आधार से बचिएगा। क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज में पूर्णकालिक तौर के ऊपर आपके लिए यहाँ बेहतरी सामने रहने वाली होगी। कुंभ राशि के जातकों को चाहिए कि संतान पक्ष के साथ छोटी-छोटी बातों में उलझने से बचें। व्यापारिक जीवन के अंदर जो भी निवेश आप करना चाहते हैं उसमें भी एक धीमापन जरूर आप बनाकर रखने वाले रहें। वहीं ये याद रखा जाए कि भाग्य का सहयोग है, किंतु कर्मशीलता के आधार को गहराई से लेकर चलना होगा। कोई भी इनोवेटिव पोजीशन है या जहां आपकी वर्चुअल प्रेजेंस की रिक्वायरमेंट होती है, वहां से बहुत बेहतर फायदे आपको मिल सकते हैं। वहीं मीन राशि की यदि हम चर्चा करते हैं तो आपके लिए भौतिक सुख संसाधनों में वृद्धि रहेगी। क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज में आकस्मिक तौर के ऊपर हामी भरने से आपको बचना चाहिए। भूमि संबंधित कामकाज में जितनी रफ्तार को आप कम करके चलते हैं उतनी आपके लिए बेहतरी यहाँ सामने रहने वाली होगी। आत्मविश्वास में कहीं न कहीं जो एक तरह से कमी होती है निर्णायक मौकों पर, उससे आप जूझते हैं तो माँ दुर्गा की उपासना और आराधना के साथ में चलिएगा। यहाँ फैशन टेक्नोलॉजी संबंधी कामकाज के अंदर बेहतरी निकल कर आ सकती है। तो वहीं इस बात को याद रखा जाना आवश्यक है कि आपके लिए जो नौकरी पेशा जीवन है, संबंधों की प्रगाढ़ता यहाँ सम्मुख निकल कर आने वाली रहेगी और जो एक तरह से पोजीशंस को मैनेज करना होता है कामकाज में, वहाँ पर भी आप काफ़ी हद तक अच्छा परफॉर्म करने वाले होंगे। तो ये था 28 मई को होने वाले शुक्र के राशि परिवर्तन का पूरा ही हाल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।